बिग्बोस 11 priyank से गर्लफ्रेंड divya ने किया ब्रेकअप। कहा, नहीं रहना चाहती ऐसे इंसान के साथ। priyank की गर्लफ्रेंड divya ने ब्रेकअप की खबर का खुलासा करते हुए कहा कि priyank का असली चेहरा अब सामने आ चुका है और अब मैं उसके साथ नहीं रहना चाहती हूँ। बिग्बोस 11 के कंटेस्टेंट priyank शर्मा अपनी लव लाइफ की वजह से सुर्खियों में हैं। जैसा कि आपको पता है कि priyank शर्मा और divya अग्रवाल रिलेशनशिप में हैं। लेकिन बिग बॉस हाउस में पिछले कुछ दिनों में कुछ ऐसी घटनाएं घटी हैं जिसने divya को हिला के रख दिया है। priyank ने कुछ ऐसी हरकत कर दी है जिससे divya का दिल टूट गया है और अब उन्होंने priyank से ब्रेकअप करने का बड़ा फैसला ले रही है। दरअसल बिग बॉस हाउस में जब से priyank की वापसी हुई है, उनकी और बेनाफ्शा की बढ़ती हुई नजदीकियां खूब सुर्खियां बना रही है। इन दोनों की नजदीकियों से इस तरफ इशारा मिलता हुआ दिख रहा है कि दोनों के बीच दोस्ती से ज्यादा कुछ है। यही बात divya को नागवार गुजर रही है और अब divya ने ले लिया है एक बड़ा फैसला। divya ने तोड़ा priyank से रिश्ता। टीओआई को दिए गए एक इंटरव्यू में divya ने कहा है कि priyank का असली चेहरा बिग बॉस में सामने आ गया है और वो अब उसके जैसे इंसान के साथ रहना नहीं चाहती। divya ने बिग बॉस में priyank के रवैये पर बात करते हुए कहा कि पहली बात तो बेनाफ्शा ने यह क्यों कहा कि भूल जाओ वरना हम दोनों के लिए काफी बुरा होगा। फिर घर में priyank तक की एक्स गर्लफ्रेंड निकिता का नाम सामने आ रहा है। दूसरी बात, priyank ने कहा कि मुझे बाहर कोई दिक्कत नहीं होगी। इसका मतलब है कि उसके लिए मेरी कोई कीमत नहीं है। क्या वाकई में उसे कोई दिक्कत नहीं होगी? divya आगे कहती हैं कि priyank बेनाफ्शा के साथ बिल्कुल उसी तरह का व्यवहार कर रहा है जैसा वह मेरे साथ स्प्लिट्स विला में करता था। बिग बॉस में priyank का असली चेहरा अब सामने आ चुका है और अब मैं उसके साथ नहीं रहना चाहती हूँ। हिना को भी लगता है बेनाफ्शा और priyank में कुछ चल रहा है। यहाँ तक के एपिसोड में आपने देखा कि कल की एपिसोड में हिना ने भी बेनाफ्शा से priyank और उसके क्लोज रिलेशनशिप पर बात की।